हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? सब बढ़िया एकदम। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं औकात के बारे में। जी हाँ, NDA के औकात के बारे में पढ़ने जा रहे हैं आप लोग। और आप लोग से मेरी यह दरखास्त रहेगी कि कृपया इस वीडियो को अंतिम तक देखें, जिससे कि पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर समझ में आए। क्योंकि अगर आप बेस को मजबूत बना लेते हैं तो चाहे कितना ही बड़ा भूकंप क्यों ना आ जाए, आप उसे कंप्लीट कर ही लेते हैं। तो आज हम लोग उसी बेस को मजबूत बनाने की ओर बढ़ रहे हैं। और कहते हैं ना कि जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करे जो तलवार का पड़ा रहे वो म्यान। तो हमसे जात न पूछिए हमसे, क्योंकि आज ना पक्ष की बात होगी ना विपक्ष की बात होगी, सीधा निष्पक्ष की बात होगी और सीधा औकात की बात होगी। तो चलिए हम लोग अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, एंड that is limit. तो ये स्पेशली NDA एस्पिरेंट के लिए है जो NDA का तैयारी कर रहे हैं। और साथ में मैं यह बता दूं कि आज Limit में हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट को पढ़ने जा रहे हैं। और जो हम लोगों ने 11 में पढ़ा था कि एक ग्राफ प्लॉट करके हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पे RHL right hand limit कैसे निकालना चाहिए या लेफ्ट हैंड Limit कैसे निकालना चाहिए। तो इन सब ग्राफ के बारे में आज हम लोग ना पढ़ के हम लोग आज डायरेक्ट चलेंगे फार्मूले की ओर, और जो हम लोग का मेन ट्रिक है जिससे कि हम लोग क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं उसकी ओर हम लोग चलेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को आगे लेके चलते हैं। तो आप लोग कलम और कॉपी हाथ में लेके बैठे रहिए, क्योंकि नोट करते चलना है साथ में, और नोट करते करते पूरी समझ जाना है। आज Limit को छोड़ना नहीं है आज। Okay, so are you ready guys? Start करें? चलिए। तो अगर सबसे पहले तो अगर Limit की बात करें, बहुत ही अच्छा टॉपिक है NDA में मैथ के लिए, और इसे हम लोग आज बहुत ही बेसिक चीज़ से स्टार्ट करेंगे सीखने का। तो Limit में सबसे पहले हम लोग जानते हैं Limit दो प्रकार के, मतलब कि Limit होते हैं कितने प्रकार के? दो प्रकार के, that is right hand limit और लेफ्ट हैंड Limit. ये क्या हो गया आपका राइट हैंड Limit. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, अगर आप लोग चाहे तो इसे पूरा पूरा फुल में लिख सकते हैं समझने के लिए अपने कॉन्सेप्ट के आधार पे, अपने हिसाब से। तो अगर मान लीजिए कि आप ये रोड है आपके लिए, ओके, चौराहा है, ओके, आपका ये हो गया आपका लेफ्ट साइड और ये हो गया आपका राइट साइड। Okay, clear? आपका ये हो गया लेफ्ट साइड, ये हो गया राइट साइड। आप यहाँ पे खड़े हैं, ठीक।
और आपसे कोई कहे कि जाओ जाके सामने वाली रोड पे देखो, जाके कोई हीरो शाहरुख खान या सलमान खान कोई आए हुए हैं, तो आप क्या करोगे, यहाँ से जाओगे यहाँ डायरेक्ट, और यहाँ से थोड़ा इस side left side right side देखोगे और थोड़ा लेफ्ट साइड देखोगे। तो जो राइट साइड देखोगे उसे ही कहते हैं राइट हैंड Limit और लेफ्ट साइड को कहते हैं लेफ्ट हैंड Limit. और इसी प्रकार से अगर आपको Limit निकालने के लिए कहे तो आप कैसे निकालेंगे, राइट हैंड Limit और लेफ्ट हैंड Limit, देखेंगे कि Limit एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ओके, तो इतना आप लोग नोट कर लीजिए। हम लोग इसे इरेज करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। देख लूँ पहले वीडियो क्वालिटी एकदम सही आ रही है, चलिए एकदम सही आ रही है, झक्कास आ रही है। तो सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं राइट हैंड Limit की ओर। Okay, right hand limit. Okay, right hand limit में आप क्या करोगे, मान लीजिए कि आपका ये नंबर लाइन है, तो इधर आपका क्या होगा पॉजिटिव संख्या, इधर क्या होगी आपकी निगेटिव वैल्यूज। ओके, तो राइट साइड में क्या होगा आपका प्लस, गौर से सुनिएगा, राइट साइड में क्या होगा प्लस और लेफ्ट साइड में होगा माइनस। तो अगर आपको राइट हैंड Limit निकालने के लिए बोल रहा है तो आप क्या करेंगे, मान लीजिए कि आपको दे दिया limit x tends to 0, तो इसका होता है a plus H, समझ गए। इस ए आपका हो गया राइट हैंड Limit निकालने का वैल्यू। इसी प्रकार अगर आपका लेफ्ट हैंड Limit निकालने को बोल रहा है तो आप क्या करेंगे, इसे आप लोग h tends to 0 के जगह आप लोग इसे a plus भी लिख सकते हैं पॉजिटिव डायरेक्शन की ओर, और यहाँ पे limit a negative is function में होगा a minus H, क्योंकि निगेटिव साइड जा रहे हैं। ओके, अगर आप लोग ये दोनों निकाल रहे हैं और इतना मतलब कि a plus H जो निकाल रहे हैं right hand limit is equal to left hand limit that is a minus h। A आपका था राइट हैंड Limit और a आपका है लेफ्ट हैंड Limit, और अगर दोनों में बराबर आ जा रहे हैं तो समझिए कि आपका जो Limit है वो एग्जिस्ट कर रहा है, वो एकदम सही है। ओके, तो ये सब कुछ थे बेसिक कॉन्सेप्ट्स, इतना नोट कर लीजिए। हालांकि इतनी भी बेसिक पूछनी जाती है NDA में, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन में आपको ये ज़रूरत पड़ेगी, और इसके बारे में आपने 11 में भी पढ़ लिया है तो हम इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे, सीधे आगे बढ़ते हैं। तो नोट कर लिए इतना आप लोग, तो चलिए इरेज करते हैं। ओ आज मौसम बड़ा बेईमान है, आज मौसम बड़ा।
मूड कर गया थोड़ा, ये बारिश हो रही है तो ओ सर बारिश हो रही है, सर मत बुलाओ मुझे, भाई हूँ तुम्हारा, और NDA क्रैक करवाना है। हम सभी भारतवासी हैं और भारत के लिए काम करना ही हमारा एक उद्देश्य होना चाहिए, हमारा लक्ष्य होना चाहिए। तो चलते हैं हम लोग आगे की ओर चलते हैं और देखते हैं कि आपको अगर कहे कि ऐसा पॉइंट फाइंड कीजिए जिसपे कि LIMIT एग्जिस्ट ना करता हो, वो तो था कि अगर आपका राइट हैंड LIMIT, मतलब कि आपका अगर RHL right hand limit is equal to left hand limit आ जा रहा है, तब क्या होगा, आपका LIMIT आपका एग्जिस्ट करता है, LIMIT एग्जिस्ट। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि ऐसा पॉइंट निकालो जिसपे कि LIMIT एग्जिस्ट नहीं करता, तब आप कैसे निकालेंगे? तो उसके लिए अगर मान लीजिए कि आपको दे दिया गया है एक क्वेश्चन, मैं देखता हूँ यहाँ पे, अच्छा चलिए देख लिया, 3x square, अच्छा एक्स स्क्वायर है, sorry, x square minus 3x, x square minus 3x और प्लस 2, ये आपका 1 है। और आपसे अगर पूछे कि इस जगह पे कौन से पॉइंट पे LIMIT एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो इस जगह पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको डिनोमिनेटर जो होगा, डिनोमिनेटर को आपको इक्वल टू 0 करना होगा। अगर मान लीजिए कि ये क्वेश्चन है आपका, तो यहाँ पे x square minus 3x plus 2 is equal to 0 है, तो इसको सबसे पहले आपको फैक्टराइज करना होगा। फैक्टराइज कर रहे हैं हम लोग, तो x square minus 2x तो आप लोग कर लीजिएगा, minus 2x minus x plus 2 is equal to 0। और यहाँ से अगर x common लेते हैं तो x minus 2 minus x minus 2 is equal to 0, x minus 2 और साथ में यहाँ पे आपका आएगा 1, x minus 1 is equal to 0, x is equal to 2 और x is equal to 1। तो ऐसा दो पॉइंट यहाँ पे आपको मिलेगा जहाँ पे आपको LIMIT एग्जिस्ट नहीं करेगा। वो कौन से पॉइंट होंगे, तो पॉइंट 2 और 1, इस दोनों पॉइंट पे आपका जो LIMIT है, limit does not exist. Clear है? अगर LIMIT एग्जिस्ट करने की बात कर रहा है तो a plus H और a minus H पे हम लोग निकालेंगे राइट हैंड LIMIT और लेफ्ट हैंड LIMIT. दोनों पे देखेंगे कि दोनों अगर बराबर आ रहे हैं तो क्या है, आपका LIMIT एग्जिस्ट करता है। और पूछे कि कौन से पॉइंट पे आपका LIMIT एग्जिस्ट नहीं करता है, तो जो क्वेश्चन है उसके आप डिनोमिनेटर को is equal to 0 कर देंगे। अगर मान लीजिए कि आपके पास पूछ रहा है 1 बाई साइन एक्स, कौन से पॉइंट पे इसका एग्जिस्ट नहीं करेगा, sine x is equal to 0 कर देंगे।
आराम से निकाल लेंगे, n into pi by 2 plus x, इसका वैल्यू निकल के आ जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन इस मेथड से आपके सोल्व हो सकते हैं। और ये भी आपका बेसिक ही कॉन्सेप्ट था, लेकिन बहुत बच्चों इसे नहीं जानते थे, तो इसलिए हमने बता दिया। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन नहीं, अगला टॉपिक है। और टॉपिक को बताने से पहले आपको बता दें कि ये तीन चीज़ जो मैं अभी बताने जा रहा हूँ, थ्री टाइप ऑफ Limit, इसे बहुत ही गौर से सुनिएगा, क्योंकि this three types of limit are very important for the NDA examination. और मेन इसी में से क्वेश्चन आते हैं जो अभी तक हमने पढ़ा हो तो बेसिक बेसिक थे, लेकिन अब जो पढ़ने जा रहे हैं जो Limit के बारे में, वही आपके NDA में आते हैं। तो अब यहाँ से सीख लीजिए, Limit आपके दो प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। कितने फॉर्म होते हैं इसके? थ्री। सबसे पहला फॉर्म क्या होता है? Infinity by infinity. दूसरा फॉर्म होता है 0 बाई 0, और तीसरा कौन सा फॉर्म होता है? 1 के पावर इन्फिनिटी। एक एक्स्ट्रा में होते हैं इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, लेकिन ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं रखता, इसे भी बता दूंगा हालांकि। लेकिन मेनली आपके थ्री टाइप्स ऑफ Limit होते हैं। कौन कौन? Infinity by infinity, 0 by 0 form और 1 to the power infinity. Okay, तो इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि ये क्या होते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म की। ओके, तो मान लीजिए कि अगर आपको कोई क्वेश्चन दे दिया गया, अभी सब समझ में आएगा कॉन्सेप्ट, बस समझिए, बारी बारी से मैं सब बता रहा हूँ, आपको पूरा समझ में आएगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो हमारी मेल की एड्रेस नीचे दे दी जाएगी, उस पर आप अपने क्वेश्चन को मेल कर दीजिएगा, विद इन 7 आवर्स आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिल जाएगा। ओके, तो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगर आपसे क्वेश्चन दे दिया जाए कि limit x tends to infinity और a x square plus b x plus c upon b x square plus c x plus d, तो यहाँ पे अगर आप x का वैल्यू इन्फिनिटी पुट कर रहे हैं इस जगह पे, तो आपका क्या निकल के आएगा आउटकम? गौर से सुनिएगा। अगर आप इस जगह पे x का वैल्यू इन्फिनिटी पुट कर रहे हैं तो आपका वैल्यू क्या निकल के आएगा, बताइए आप लोग, बताइए आप लोग सोचिए, तब तक मैं आगे सोल्व करता हूँ। अगर आप लोग यहाँ पे Limit x tends to यहाँ पे इन्फिनिटी रख रहे हैं तो इसका मतलब कि x के जगह पे आपको इन्फिनिटी रखना होगा, और अगर x के जगह पे इन्फिनिटी रख रहे हैं तो इन्फिनिटी a into ए मान लीजिए आपका कोई नंबर है इंटू इन्फिनिटी का स्क्वायर, तो ये तो आपका इन्फिनिटी ही आएगा, plus b into infinity infinity ही आएगा, और प्लस c मान लीजिए कोई नंबर है तो c, नीचे में ही भी वैसे ही आएगा infinity plus infinity plus d। और इन्फिनिटी में अगर आप कोई नंबर चाहे जोड़े या कोई नंबर आप घटाएं, वो रहता क्या है, इन्फिनिटी में ही रहता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका, इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी।
समझ में आ गई इन्फिनिटी फॉर्म कैसे होती है। अगर आपको जो क्वेश्चन दिया गया है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, उसमें आपको देखना है कि अगर उसमें x के जगह पे यहाँ पे अगर कह रहा है limit x tends to infinity और x के जगह पे अगर आप इन्फिनिटी पुट कर रहे हैं, तो अगर आपका फॉर्म इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी में फॉर्म में आ रहा है तो आपका क्या होगा, वो first form that is infinity by infinity form. और इसे सोल्व कैसे करना है, आइए इस पर हम लोग चलते हैं। तो इतना नहीं लिखा है तो लिख लीजिए, हम लोग आगे की ओर बढ़ने जा रहे हैं और आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। ओके, सो अगर नहीं लिखा है तो आप लोग कृपया इसे बैक कर ले, रिवाइंड कर ले और लिख ले। आज one shot video lecture number 1 है, लेकिन आज ही इसे कंप्लीट कर देंगे एक ही लेक्चर में पूरी कॉन्सेप्ट के साथ। चलिए तो आगे की ओर बढ़ते हैं। किसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म के बारे में। ओके, इसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा, अगर आपका क्वेश्चन दिया हुआ है इस टाइप का कि limit x tends to infinity a x square plus b x plus c upon b x square plus c x plus d, और इसमें अगर आप लोग x का वैल्यू इन्फिनिटी पुट कर रहे हैं तो ये आपका इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म में चला आएगा। तो इसके आंसर कैसे निकालिएगा आप लोग। मान लीजिए कि आपको क्वेश्चन दे दिया गया 4x square plus 5x plus 6 upon 9x square plus 10x plus 11। मान लीजिए कि आपका एक क्वेश्चन है और इसके आगे लिखा हुआ है क्या, limit x tends to infinity. बताइए कैसे बनाइएगा आप लोग। जो पढ़ा हुआ है वो तो बता देगा, लेकिन जो नया नया आया है वो तो नहीं बता पाएगा। ऐसे क्वेश्चन में फंस जाइएगा, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आपने 11 में कभी पढ़ा नहीं। तो इसका एक ट्रिक है कि अगर आपको इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म आ रहा है तो बस वैसे ही केस में, सिर्फ याद रखिए, सिर्फ ऐसे ही केस में जो दो अदर केस हैं 0 बाई 0 फॉर्म और 1 के पावर इन्फिनिटी, उसमें ऐसा नहीं करना है। सिर्फ इस वाले क्वेश्चन के फॉर्म में आपको क्या करना है, जो हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट रहे। मान लीजिए कि आपका हाईएस्ट पावर इसका क्या हो गया, इस क्वेश्चन का आपका हाईएस्ट पावर क्या हुआ, ए हुआ ना। हाईएस्ट पावर का coefficient, highest power of numerator का coefficient is to highest power of denominator का कोएफिशिएंट जो होगा वही आपका आंसर होगा। तो यहाँ पे आपका हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट ए है, तो ए अपॉन और नीचे में डिनोमिनेटर में हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट क्या है, बी है, ए अपॉन बी। समझ में आ गई कॉन्सेप्ट। क्वेश्चन पे अटैक कीजिए।
चलिए जल्दी से अटैक कीजिए, बस निकल गया आप लोग का आंसर। जो समझ गया इसे उसका ये निकल गया, मैंने जब तक बोल रहा था तब तक ही उसी ने निकाल लिया ये। तो क्या होगा इसका आंसर, देखिए सबसे न्यूमरेटर का हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट, न्यूमरेटर के हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट क्या है 4, डिनोमिनेटर के हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट क्या है 9, और दोनों का रेशियो क्या होगा 4:9, that is 4/9, 4/9। ये आपका आंसर आ गया। अच्छा मान लीजिए कि अगर आपको जरूरी नहीं है कि आपको क्वाड्रेटिक फॉर्म में ही देगा, ये आपको बाई क्वाड्रेटिक मतलब कि power 4, power 10, power 11, power infinity तक आपको जा सकता है। अगर मान लीजिए कि आपका यहाँ पे दे दिया गया 2 की जगह 4x raise to the power 4 plus 5x square plus, इसे क्यूब ले लीजिए, plus 4x square plus 5x plus 4 upon 5x raise to the power 4 plus 6x raise to the power 3 plus 2x raise to the power 2 plus x plus 9। इसमें आप क्या करेंगे, इसमें आप क्वाड्रेटिक को ही नहीं लेंगे, जो सबसे हाईएस्ट पावर है, याद रखें, हमेशा याद रहे, जो सबसे coefficient of highest power of numerator is to the coefficient of highest power of the denominator is the answer of your infinity by infinity form. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए न्यूमरेटर का हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट 4, डिनोमिनेटर का हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट 5, आंसर आपका 4/5। लेकिन इसमें भी आप देखिए, इतना आप नोट कीजिए तो आपको क्वेश्चन देता हूँ, फिर आप फंसेंगे उसमें, देखिए कैसे फंसेंगे आप। चलिए पूरी क्लियर पिक्चर आ रही है, पूरी क्लियर पिक्चर आ रही है। लेकिन बस एक दरख्वास्त रहेगी कि कृपया अपने चैनल को, इससे आप अपना चैनल समझिए और इसे लाइक और सब्सक्राइब कर दे और शेयर भी कर दे, क्योंकि बहुत जल्द हम लोग, अगर आप लोग का साथ रहा तो हम लोग आगे चल के इंटरेक्टिव पैनल भी लगा लेंगे और बहुत ही सुविधा होगी पढ़ने में, बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में। तो चलिए चलते हैं एक्सेप्शन की ओर। तो अभी तक नहीं हम लोगों ने पहला का पार्ट जो कि था आपका इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म, उसका नहीं हम लोगों ने पढ़ लिया, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, उसे देखते हैं हम लोग। एक्सेप्शन क्या है कि अगर मान लीजिए कि आपका ऊपर पावर ज़्यादा आ गया, नीचे पावर कम है, तब कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, तब कैसे LIMIT निकालेंगे, या फिर ऊपर पावर कम है नीचे में ज़्यादा आ गया तब आप कैसे निकालेंगे। नहीं समझ में आया? चलिए देखते हैं क्वेश्चन पे। अगर मान लीजिए कि आपके पास, हम लोग इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म में ही हैं अभी, कौन से फॉर्म में घुसे हुए हैं अभी तक, इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म में है। मान लीजिए कि आपके ऊपर यहाँ पे पावर दे दिया गया a x square plus b x plus c, और नीचे में आपका डिनोमिनेटर क्या है, मान लीजिए कि डिनोमिनेटर है आपका b x cube plus c x square plus d x plus e. Clear है, दिखाई दे रही है? अगर आपको इस प्रकार का क्वेश्चन मिल गया तब आप कहेंगे कि सर इसमें हाईएस्ट पावर ऑफ न्यूमरेटर तो ए हो गया और highest power of the denominator b हो गया, तो इसमें आंसर ए बाई बी हो जाएगा। तो नहीं, इसमें आंसर आपका ए बाई बी नहीं होगा, नहीं होगा क्योंकि आपका जो पावर है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों सेम रहना चाहिए। अगर यहाँ पे आपका एक्स स्क्वायर तो नीचे में भी एक्स स्क्वायर ही मैक्सिमम पावर रहना चाहिए और उसी का कोएफिशिएंट और इसका कोएफिशिएंट का रेशियो ही होगा आंसर। ऐसा नहीं कि इसमें पावर 2 है, इसका न्यूमरेटर का हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट ए हो गया, डिनोमिनेटर का हाईएस्ट पावर का कोएफिशिएंट बी हो गया, तो लिख दिए ए is to be, तो ये गलत हो जाएगा। आपका पावर देखना होगा, मैच करना होगा। अगर यहाँ पे सबसे हाईएस्ट पावर डिनोमिनेटर का 3 है तो न्यूमरेटर का हाईएस्ट पावर भी 3 रहना चाहिए, यह लाजमी है, 3 रहना ही चाहिए इसे। समझ में आया? तो अब क्या होगा भाई इसमें? तो सर इसका आंसर दूसरा मेथड से निकलेगा, कुछ करने की जरूरत नहीं। अगर अच्छा मान लीजिए कि इसका आंसर किस प्रकार आपको देगा क्वेश्चन, मान लीजिए कि आपका 2x square plus 3x plus 5 upon 10x cube plus 9x square plus 8x plus 7, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन को दे दिया। अब क्वेश्चन तो आपको रेल दिया, आपको क्या करना है समझ गया ना? क्वेश्चन आपको रेला, limit x tends to infinity, यहाँ पे भी लिख लीजिएगा limit x tends to infinity. यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को, देखिए सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट को समझिए। अगर आपका न्यूमरेटर का पावर हाईएस्ट है, डिनोमिनेटर का पावर आपका न्यूमरेटर का पावर कम है डिनोमिनेटर के पावर के मुकाबले, और वो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म में आ रहा है, तब क्या करना है, क्योंकि दोनों तो सेम पावर नहीं है, सेम पावर आता है तब ना उसका जो कोएफिशिएंट होता है उसका रेशियो बराबर होता है। तो यहाँ पे सेम पावर तो है नहीं, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसका आंसर डायरेक्ट लिख देंगे is equal to क्या, बोलिए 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 बोलिए, बहुत सारे बच्चों ने तो बता दिया, कमेंट कर दिया बहुत सारे बच्चों ने तो। चलिए बताइए क्या होगा। चलिए देखिए इसका आंसर होगा आपका 0, डायरेक्ट आंख बूंद के। यहाँ पे क्या होगा इसका आंसर, सर इस पे अगर हम लोग इन्फिनिटी पुट कर रहे हैं एक्स के जगह पे, तो आपका आंसर क्या आ रहा है सर, इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी के फॉर्म में आ रहा है। लेकिन सर दोनों का पावर अलग अलग है, लेकिन डिनोमिनेटर का जो वैल्यू है वो ज़्यादा है, तो वो क्या हो जाएगा आपका 0 आंसर आ जाएगा। ठीक इसके विपरीत केस अगर हम लोग एक और देख लें दीजिए इधर फ्रेमिंग आ रही है कि नहीं आ रही है। चलिए थोड़ी दूर तक आ रही है, उतनी में हमारी आसानी से हो जाएगी। तो मान लीजिए कि अगर इधर हम लोग लेके चल रहे हैं और इधर में मान लीजिए कि ऊपर में आ गया 10x cube plus 8x square plus 9x plus 3 upon 9x square plus 8x plus 7। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका नीचे देखिए ये भी आपका है इन्फिनिटी बाई, अगर limit x tends to infinity कर दे ठीक ना। तो ये भी आपका आ रहा है इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी के फॉर्म में, ठीक ना। लेकिन यहाँ पे देखिए इसका न्यूमरेटर का पावर ज़्यादा था, न्यूमरेटर का पावर इसका कम था, मिनिमम था इसका पावर, और यहाँ पे इसका पावर क्या है, मैक्सिमम है in comparison with the numerator of the given limit, given function. Okay, यहाँ पे देखें तो यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर का पावर ज़्यादा है किसके अपेक्षा, डिनोमिनेटर के पावर के अपेक्षा। तो यहाँ पे क्या होगा, जीरो नहीं होगा सर, यहाँ पे जीरो आंसर नहीं होगा, यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, इनफाइनाइट। एकदम शॉर्ट ट्रिक। एग्जाम में आपको क्वेश्चन दे दे इस तरह से, आप यहाँ पे पुट कर रहे हैं इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी के फॉर्म में आ रहा है आपका, लेकिन देख रहे हैं कि न्यूमरेटर का पावर जो है सो ज़्यादा है डिनोमिनेटर के पावर के मुकाबले, आंसर डायरेक्ट आंख मूंद के इन्फिनिटी लगाइए। और अगर आप देख रहे हैं कि इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी के फॉर्म में है, न्यूमरेटर का पावर कम है in comparison with the denominator of the given function और LIMIT, तब उसका आंसर डायरेक्ट क्या होगा, जीरो होगा। Okay, is that clear to you? अगर है तो आप लोग कमेंट कीजिए और साथ ही मुस्कुराइए क्योंकि आप भारत में हैं। जॉली LLB देखा है ना, मुस्कुराइए क्योंकि आप लखनऊ में हैं, तो मुस्कुराइए क्योंकि आप मैथ्स पढ़ रहे हैं the step institute mission NDA से। और इस बार रैंक निकाल देना है बेटा, पार्टी नहीं बेटा पढ़ाई चाहिए, पार्टी नहीं पढ़ाई चाहिए, कट ऑफ नहीं रैंक चाहिए, नारा होना चाहिए। ये पत्थर को पीस के कभी मैदा ना हुआ, पत्थर के पीस के कभी मैदा ना हुआ, और आपको NDA एग्जाम निकालने से कोई रोक दे ऐसा कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ। इसी के साथ आगे की ओर बढ़ते हैं और दूसरा नंबर देखते हैं हम लोग, हम लोग दूसरा केस देखते हैं तो लास्ट था 0 by 0 form, 0 upon 0 form. Okay, तो इसमें कैसे होगा सर, तो आपको मुझे एक मिनट देख लेने दीजिए, एक टाइप का क्वेश्चन देख लेने दीजिए। 0 upon 0 form, 0 upon 0 0 0 0। चलिए सर शुरू किया जाए। 0 अपॉन, देखिए सबसे ज़्यादा थोड़ा लंबा यही है आपका 0 बाई 0 फॉर्म, लेकिन आसान भी है अगर आप समझिएगा, एकदम गौर से सुनिए, किताब कॉपी सामने रखे रहिए, लिखते रहिए पॉइंट टू पॉइंट, क्योंकि सर आपके लिए हमने इतना मेहनत किया है, पूरा फ्रेमिंग आ रही है आपकी, लाइटनिंग आ रही है, बहुत व्यवस्था की है, और आप लोग का साथ साथ रहा तो हम लोग आगे भी ऐसा व्यवस्था करेंगे। तो हम लोग चलते हैं 0 बाई 0 फॉर्म की ओर। और इसमें क्या है कि अगर आपका Limit 0 बाई 0 फॉर्म में आ रहा है तो अब क्या करना है आपको, देखिए सोल्व कीजिएगा ना उतना, NDA में अगर आप सोल्व कीजिएगा उतना तो आपका टाइम भी निकल जाएगा, पता चलेगा कि 5 से 10 क्वेश्चन मुश्किल से मुश्किल बना पाए। एक तो प्रेशर रहेगा, ऊपर से आप भुला हो जाइएगा, तब प्रेशर तो रहबे करेगा, तो प्रेशर तो सब बच्चा को रहता है भाई, अगर कोई पहला बार जा रहा है एग्जाम देने तो 5 से 10 क्वेश्चन बनाइएगा, ऊपर से प्रेशर मतलब समझिए 5 क्वेश्चन बनेगा आप। अब बताइए उतना क्वेश्चन में समझ रहे हैं कितना क्वेश्चन होता है NDA का, सिर्फ मैथ में आप कितना मार्क्स का होता है, 5 क्वेश्चन बनाइएगा, क्या आप रिजल्ट दीजिएगा।
तो इसीलिए इस कॉन्सेप्ट को समझिए, ट्रिक को समझिए, और साथ साथ मैं एग्जाम्पल भी कराते चल रहा हूँ, और हो सके तो अगले पार्ट में मैं कुछ क्वेश्चन करा दूंगा, यहाँ पे आप लोग के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो हम लोग चलते हैं 0/0 फॉर्म की तरफ, और 0/0 फॉर्म में जाने से पहले हम लोग इसका एक कॉन्सेप्ट समझते हैं क्या होता है। मान लीजिए कि आपको दे दिया limit x tends to 0, यहाँ पे आपको दे दिया e raise to the power x minus 1 upon x। Clear है? क्वेश्चन देखिए, गौर कीजिए क्वेश्चन पे कैसे बनेगा ये। तो sir x 0 by 0 x tends to 0 दे दिया, e raise to the power x minus 1 upon x, sir तो बड़ा मुश्किल लग रहा है। कुछ मुश्किल नहीं है भैया, हम हैं ना, the step है तो फिर क्या गम है। बनाइए बनाइए, नहीं बनेगा तो बोलिए, बनाए। चलिए देखिए, e के पावर x कर रहा है तो यहाँ पे अगर आप 0 पुट कर रहे हैं तो e raise to the power 0 minus 1 upon 0, e के पावर 0 होता है 1, 1 माइनस 1 0, 0 अपॉन 0 के फॉर्म में आ रहा है। तो इसे कैसे सोल्व करना है हम लोग इस पर फोकस करेंगे। ओके, जो बच्चे हमें थोड़ा 1x 2x के मल्टीपल में हमारा वीडियो देख रहे हैं तो उन्हें इसी प्रकार से लगेगा कि limit x tends to 0 e के power x minus 1 upon x है तो e के power 0 minus 1 upon 0, e के पावर 0 का power value 1, 1 minus 1 0, 0 by 0, मतलब कि आंसर आपका फॉर्म आ गया क्या, 0 बाई 0 के फॉर्म में आपका आंसर आ गया है क्या ना, समझ गए। तब इसे सोल्व कैसे करना है देखिए, इसके लिए एक नियम आता है एल हॉस्पिटल, और इससे हम लोग एल हॉस्पिटल से हॉस्पिटल में पहुंचा देंगे। तो देखिए एल हॉस्पिटल रूल क्या होता है सर, एल हॉस्पिटल रूल, गौर करेंगे सर एल हॉस्पिटल रूल पे, क्योंकि बहुत जरूरी है एल हॉस्पिटल, हॉस्पिटल पहुंचाना है ना। और हाँ, लाइक कर दीजिएगा भैया, ऐसे तो बिना बात के सब जगह उंगली करते चलते हो, यहाँ पे काम के लिए बोल रहा हूँ, लाइक कर देना, अंगूठा दबा देना और घंटी को भी बजा देना। ऐसे तो खूब घंटी बजाने का मन करता है, यहाँ पे ही बजा देना। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग एल हॉस्पिटल रूल की तरफ, और यहाँ पे हम लोग देखते हैं ये कैसे होता है एल हॉस्पिटल। इसमें होता है ना क्या कि आपका जो न्यूमरेटर है, पूरा न्यूमरेटर और साथ ही साथ numerator as well as denominator, numerator और साथ ही साथ डिनोमिनेटर दोनों के जो वैल्यू है, उन दोनों के वैल्यू को, हर एक पार्ट के वैल्यू को डिफ्रेंशिएट करते हैं। उसका एग्जाम्पल हम लोग यहाँ से समझेंगे। देखिए कैसे, इसका यहाँ पे क्वेश्चन था क्या, limit x tends to 0 e के power x minus 1 upon x, यहाँ पे पुट करने पर 0 बाई 0 आएगा, हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। तो इसे सोल्व कैसे करना है हम लोग इसे देखेंगे। तो देखिए d by D x, इसे हर एक पार्ट को न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के हर एक पार्ट को हम लोग क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। कैसे, आइए देखते हैं। D upon d x into e के power x minus d upon d x into 1 upon d upon d x into x. अगर इसका हम लोग डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो क्या होगा, इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो e के पावर x का e के पावर x नहीं रहेगा। यहाँ पे आपका 1 है तो कांस्टेंट का वैल्यू हमेशा डिफ्रेंशिएट करने पे 0 आता है। यार इतना मूर्ख हो भाई तुम लोग, इतना नहीं पढ़ा तो क्या पढ़ा, फिर तुम लोग पढ़ाई छोड़ दो यार। और x का क्या करेंगे तो n इसका पावर कितना है 1, 1 into x into 1, 1 into x raise to the power 1 minus 1 0, तो आपका आंसर कितना आएगा 1 आएगा, is equal to e के पावर x, इसका आंसर चला आया। और x के जगह आप लोग 0 पुट कर दे रहे हैं तो e के पावर 0, इसका आंसर आ जा रहा है आपका 1। कितना सिंपल था निकालना, इसे कितना हम लोग आराम से निकाल लीजिए, नोट कर लीजिए अगर आप लोगों ने नोट नहीं किया है तो। और चलते हैं हम लोग दूसरे क्वेश्चन की ओर। सर अच्छा कितना मिनट हुआ पहले देख लेता हूँ मैं। ओके 28 मिनट हो गया सर। और दो फॉर्म का 0/0 फॉर्म ही है। और चलते हैं इसके अगले क्वेश्चन की ओर। वो अमिताभ बच्चन बोलते हैं ना, तो कंप्यूटर महाशय क्या लॉक कर दिया जाए? तो बताइए भाइयों लोग, क्या इसे लॉक कर दिया जाए, इसे इरेज कर दिया जाए और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए? क्या आप कंफर्म है? फिर से एक बार सोच लीजिए। चलिए सर आगे की ओर बढ़ते हैं। मोटिवेट रहो बच्चा, हमेशा मोटिवेट रहो कि बहुत देख ली सुबह तेरी, अब मैं तुझे वो रात दिखाने वाला हूँ। कि बहुत देख ली सुबह तेरी, अब मैं तुझे वो रात दिखाने वाला हूँ। मेरे खिलाफ बोलने वाले दुश्मनों अब जाग जाओ, मुझे मैं अब तुम्हें तेरी औकात दिखाने वाला हूँ, मैं अब तुम्हें तुम्हारी औकात दिखाने वाला हूँ। इसी मोटिवेशन के साथ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन मुझे देख लेने दीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है, limit x tends to 0 2 raise to power x minus 1 upon under root 1 plus x minus 1। क्या है अगला क्वेश्चन? चलिए limit x tends to 0 और क्वेश्चन क्या है, 2 raise to the power x minus 1 upon, अरे खाए पिए हो कि नहीं खाए पिए हो भैया, सुस्त का बैठे हो। 2 raise to the power x minus 1 upon under root 1 plus x minus 1। बनाओ भैया, इसमें भी वही हाल हो जाएगा, हाल बेहाल हो जाएगा भैया। अगर देखो इससे पहले आपको डिफ्रेंसिएशन पढ़ना जरूरी है। जी हाँ, अगर आपने नहीं पढ़ा है डिफ्रेंसिएशन तो हमने अभी वीडियो अपलोड नहीं किया है डिफ्रेंसिएशन का, लेकिन हम लोग इसे अपलोड कर देंगे बहुत जल्दी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि तब तक अगर नहीं हुआ रहा अपलोड तो आप लोग किसी दूसरे आदमी का जो दूसरे चैनल का पब्लिकेशन है उसके द्वारा आप डिफ्रेंसिएशन पढ़ ले सकते हैं या खुद से रिवाइज करके आ सकते हैं। बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट डिफ्रेंसिएशन को मालूम रहना जरूरी है क्योंकि आपको बहुत ही इसमें काम आएगा डिफ्रेंसिएशन का बहुत सारा रूल। ओके, यहाँ पे पुट कीजिए 2 के पावर 0 2 के power 0 minus 1 under root 1 minus x, तो under root 1 minus 0, sorry 1 minus 0 और माइनस 1, तो क्या होगा 2 के raise to the power 0, मतलब कि a raise to the power 0 का वैल्यू 1 होता है, हम लोगों ने पढ़ा एक्सपोनेंट रूल में। 1 माइनस 1 0, अंडर रूट 1 का वैल्यू 1, 1 माइनस 1 0, 0 बाई 0 आ गया, 0 बाई 0 फॉर्म में आ गया। आया कि नहीं आया, आया कि नहीं आया, आया कि नहीं आया? चलो बताओ आया कि नहीं आया, आया, आया कि नहीं आया? चलो ठोको, अरे वो ठोकना नहीं, दूसरा चीज ठोको, लाइक ठोको। चलो अब इसे सोल्व कैसे करना है सर, डिफ्रेंसिएशन करना है हमें, आपने बताया है तो बताया है तो करो गधो, बैठे किस लिए हो। 2 के पावर x, each term का न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के ईच टर्म का डिफ्रेंसिएशन करना होगा। अब तो जेल का रोटी खाना पड़ेगा, अब तो जेल में चक्की पिसना पड़ेगा। ओ इसका क्या इससे होगा सर, फंस गया ना। तो इसका इसीलिए कहते हैं बेटा डिफ्रेंसिएशन को पढ़ना जरूरी है इसे सोल्व करने के लिए। माइनस अंदर है, बाहर चला आएगा तो क्या होगा, -1 माइनस एक्स है ना, तो माइनस एक्स तो बाहर आ जाएगा। सबसे पहले हम लोग इसके अंदर वाला का डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं, तो माइनस एक्स आ गया तो -1 आपका आ गया, क्योंकि अच्छा देखिए कहाँ दिखाऊँ, अच्छा यहाँ पे देख लीजिए। चलिए क्या था, अंडर रूट 1 माइनस एक्स, तो सबसे पहले हम लोग माइनस एक्स का करते हैं, इसके पावर में 1 है तो minus into 1 into x into 1 minus 1, तो 1 माइनस 1 0, x raise to the power 0 1, value कितना आएगा -1 आया ना, वैल्यू -1। तो यहाँ पे -1 हम लोगों ने लिखा और अपॉन 2 अंडर रूट 1 माइनस x, और इस